नमस्कार दोस्तों मैंना नाम है अमेट स्वागत है आप सब का डिफेंस डिकोट पे और इस वीडियो में बात करने वाले हैं कुछ अपडेट के बारे में सबसे पहले बात कर लेंगे तो S-400 को लेके ऐसा बताया जा रहा है कि यह हर तरह के जो stealth aircraft है या फिर hypersonic missile है उसको भी हिट करने में सक्षम है और यह ख़बर आई है रशियन मीडिया ग्रूप टैस ने जब एक मीडिया इंट्रेक्शन किया था रशिया के स्टैमिलेटर कमांड से तो वहां से यह ख़बर है कि यह जो hypersonic target था वो किस प्रकार का था ballistic driven था scramjet था या फिक glide vehicle के रूप में था तो इस पर कोई clarity नहीं है लेकिन जहां तक संभावना है कि S-400 की ballistic hypersonic target को hit कर पाए तो वह संभव है बसरते इसका जो radar है वो target को track करना चाहिए क्योंकि अगर आप देखोगे S-400 की target velocity तो व 14 mark के round है और वहीं पर जो S-400 के साथ radar है वो UHF VHF based frequency का इस्तमाल करता है जो कि काफी effective होते है stealth target को लेके तो जो possibility है कि S-400 ने किसी hypersonic missile को hit किया है इस अभ्यास के दोरान तो वो कोई ऐसी चीज नहीं है जो कि असंभव हो फिलालवी इसको लेकि यही claim है Russian military की तरब से कि इस दोरान जो hypersonic target है उसको सफलता पूरवाग हिट किया गया है बात कर गोई इसके radar के यान की system की तो यह system तकरीबन 160 missile को guide करने में सक्षम है और वहीं पर उस में से तकरीबन 80 target को engage कर सकता है एक time पे simultaneously और यह जो target हो कुछ भी हो सकता है चाहिए cruise missile हो ballistic missile हो या फिर कोई अलग प और इसके अंतरकरत भारत तकरीबन 5 जो battalion है S-400 की वो लेगा delivery 2021 में start होनी है तो भारत के जो 5 battalion है उसको लगे विकाफी लोग पूछ रहते कि इसके अंदर कितने launcher होंगे और कितनी missile होंगी तो अगर बात करते हो एक large battalion की तो उसमें तकरीबन 9 के round जो launcher है वो होंगे और 120 missile होंगी जो कि एक combination होगा S-400 क्लास के अंदर जो अलग-लग category की missile है चाहे वो 380 km range की हो 200 km range की हो या फिर 120 km range की हो तो इन सब का एक combination इसमें होगा जो कि 120 के number में होगा एक battalion में प्लस को जो spare missile है वो भी ली जाएंगी तो यह आप एक totality में देखोगे तो 4 से 5000 जो missile है वो आन नहीं किया जाएगा तो बहराल आते हैं इस topic पर जहां पर S-400 ने actual में किसी hypersonic target को hit किया है क्योंकि इससे पहले यह सिर्फ अनुमान थे कि target velocity वह इतनी हो सकती है या फिर इस प्रकार के fighter jet को यह hit कर सकता है तो यह सब कुछ अभी on paper claim के जा रहे थे लेकिन यहां पर इस component के बारे में जैसा कि मैं पहले ही बता चुका हूँ कि 33 में जो भारत के कुछ मुख के system है स्वदेशी उसके बारे में बात करेंगे अलग अलग वीडियो में तो आज बात करने वाले 33 के identification between friend and foe system के बारे में यानि कि IFF के बारे में जो कि यह सुनिशित करता है कि सामने वा airborne system यानि की CAPS ने develop किया है और यह वही lab है जिसने LSTAR जो radar है ने ट्राइवेक्स का वो develop किया है और अभी फिलाल एक 340 degree वाले 4 channel का इस्तेमाल करने वाला जो radar है वो develop करने में लगी हुई है lab तो इस lab नहीं तेजस के लिए जो IFF system है वो बनाया हुआ है इस system में अमोमन क्या ह होता है कि एक आपका होता interrogator और दूसरा होता आपका transponder जो कि इसके subsystem है और जो इसका interrogator है वो air to ground और air to air इन दोनों direction में अपने codes को भीजने में सक्षम है और वो code जो इसने भेजा है वो सामने के aircraft या फिर जो भी आपका सामने से object आ रहा है उसके पास जाता है उस सामने व वाला वो आपका friend है या फिर four है तो यह जो भी code signal है इसको आप किसी भी specific direction में भीज सकते हो मानलो इस तरह का system सामने से आपको किसी ने भेजा है तो आपका joint interrogator है वो उसको receive करके process करके radar के पास भीज देता है उस data को और यह पूरा का पूरा जो काम है वो हो रहा होता है military standard क bus के through और वहां से जो radar है उसको इस direction मिल जाती है कि सामने वाला friend है या फिर four है ताकि वो उसको target नहीं करेगा अगर four होगा तो उसको target करके lock करके आप से पूछेगा missile launch करनी है नहीं तो इस तरह के जो transponder और interrogator होते हैं वो मुक्षता चार mode में काम करने में सक्षम होते हैं औ जो reply codes हैं उनको भेजने और identify करने में सक्षम होता है यह और इतना ही नहीं अगर कोई code आता है सामने के aircraft से तो उसको receive करने के बाद उस particular aircraft का क्या tail number है उसको भी पता करने में सक्षम होता है और वहीं पर एक और mode दिया जाते हैं इन में कि अगर सामने से कोई civilian aircraft आ रहा है तो उससे interrogation के लिए भी एक particular mode दिया गया होता है इस तरह के IFF सिस्टम अमोन operate कर दे हैं थाउजन थर्टी मेगा हाज से थाउजन नांटी के बीच में तो यह सिस्टम भी अपने आप में काफी कारगार है और कुछ इसी परकार के सिस्टम में गरबढ़ी हो गई थी last year जिससे क तो इस परकार का सिस्टम भी तेजस के लिए डिया डियो ने खुछ डेवलप किया है तो अफिलाल इस वीडियो में इतना ही रखेंगे जाहिंद झाल